आज मैं आपके लिए एक और औषधि पौधा लेके आया हूँ। आप इस औषधि की पहचान करें और मैं जो उसकी गुण बताऊं उससे लाभान्वित हूँ। ये औषधि पौधा बहुत ही चमत्कारी है। इस औषधि का नाम है जल पिप्पली। इसको जल पिप्पली या जल पीपल के नाम से जाना जाता है। ये इसके पुष्प हैं। इसी में एक छोटा सा फल लगता है जो देखने में छोटी पीपल के समान होता है। इसके पत्ते भी पीपल जैसे थोड़े थोड़े होते हैं, इसलिए इसको जल पिप्पली कहा जाता है। पिप्पली एक अलग चीज़ है और ये है जल पिप्पली। ये नदियों में, तालाबों में, पोखरों में, नदी नालों के आसपास या सड़कों के आसपास जहाँ पर भी नमी पाई जाती है, जल का भराव होता है, वहाँ पर ये जल पिप्पली बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मैं जो वीडियो डालूं उसकी जानकारी आप तक पहुंच सके। ये जो जल पिप्पली है ये कफ और पित्त का नाश करने वाली है। ये आँखों को तथा प्रदर रोग के लिए भी हितकारी है। ये शुक्रवर्धक तथा अग्नि को बढ़ाने वाली है। इस इससे इससे आपकी आँखों की समस्त बीमारियां दूर होंगी, स्त्री और पुरुषों के समस्त रोग दूर होंगे। ये धातुवर्धक और अग्नि को बढ़ाने वाली यानी कि पाचन को बढ़ाने वाली है। ये पेट दर्द में, गुर्दे की पथरी में, सिर दर्द में, नक्सीर में, दांत दर्द में, श्वास तथा दमा में और दस्त बवासीर में तथा घाव, चोट, मोच, जलन व सूजन में और कैंसर जैसी बीमारी में भी लाभकारी सिद्ध हुई है। इसके औषधि गुण बहुत हैं और ये देखने में एक साधारण सा पौधा है। आप इसकी पहचान करें और अपनी बीमारियों से लाभ पाएं। पेट दर्द में आप पिप्पली को ले लीजिए, ऐसे जैसे मैंने तोड़ा है, इसको लेकर के आप इसका रस निकाल लें और उसमें आप जीरे डाल दें पीस करके और सेवन कर जाएं तो पेट दर्द में लाभ मिलता है। या फिर आप इसको पंचांग को लेकर के सुखा लें और जीरे डाल करके आप इसका क्वाथ बना करके सेवन करें। गुर्दे की पथरी में आप इसके क्वाथ को थोड़ी निर्गुंडी में आप निर्गुंडी पंचांग और इसे जल पिपली पंचांग को उबाल कर सेवन करते हैं तो गुर्दे की पथरी, गुर्दे में सूजन, गुर्दे में इन्फेक्शन दूर होता है। सिर दर्द में आप सिर दर्द में इसे जल पिपली के पंचांग को ताज़ा ले लीजिए और आप कूट पीस करके लुगदी बनाएं और अपने माथे पर अगर इसका लेपन करते हैं सिर में तो सिर दर्द गायब हो जाता है। नक्सीर में आप नक्सीर में भी जो उसको गर्मी के कारण नाक फूटने की जो शिकायत रहती है नाक से जिसके ब्लड चलने लगता है, उसको नक्सीर बोला जाता है। तो नक्सीर में आप इसके जो रस की एक एक बूंद डाल लीजिए या फिर इसके पत्तों को तोड़ करके और लुगदी बना करके सिर पर मालिश करें तो नक्सीर बंद हो जाती है। दांत दर्द में अगर दांत में दर्द है तो इसके पत्तों को ले लीजिए या इसके स्वरस को कुल्ला कीजिए तो दांत दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। श्वास और दमा की ये बहुत अच्छी और सुप्रसिद्ध औषधि है। इसके पंचांग के स्वरस को लेकर के उसमें थोड़ी काली मिर्च का चूर्ण और थोड़ा आप सौंठ का चूर्ण मिला लें और उसमें फिर दो चम्मच आप शहद मिला करके और सेवन करें तो वास्तव में ये एकदम बहुत अच्छा योग है श्वास और दमा को दूर करने के। दस्त में जब पतले दस्त आ रहे हो और किसी भी औषधि से ठीक ना हो तो सारिवा और पिपली दोनों को ले लीजिए। तो सारिवा को लेकर के और पिपली के पंचांग को लेकर के आप अगर चूरन बनाएं या आप इसका स्वरस पिएं या क्वाथ उबाल कर सेवन करें तो पतले दस्तों में, अतिसार में बहुत ज़्यादा लाभ हो जाता है। ये अर्श यानी कि बवासीर में ये बहुत अच्छा काम करती है। खूनी और बादी किसी प्रकार की बवासीर में आप इनकी पत्तियों को लेकर के और थोड़ी काली मिर्च मिला करके गोलियां बना लें और फिर आप सेवन करें तो फिर ये अर्श को दूर कर देगा, कब्जियत को दूर करेगा। और अगर मस्से हो गए हैं, दर्द और सूजन रहती है तो उस पर आप इसको लेपन करें और चोट मोच में आप कुंठल बना करके और चर्म रोगों में इसका स्वरस लगा सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी औषधि है, इसकी लाभ पाएँ।